हरि ओम श्री सद्गुरु परमात्मने नमः। ओम श्री हरि परमात्मने नमः। नमस्कार के साथ वंदन करता हुआ मैं shashtra सेवक NathBaal NilaBhagat आप सभी के चरणों में वंदन करते हुए आप सभी का Vedic Siddhi यूट्यूब चैनल और परम पावनी कथा गंगा श्री Ram Katha रामचरितमानस के दसवें विश्राम में हार्दिक स्वागत करता हूँ। जैसे सारे श्रोताओं को पता है कि यह जो कथा कर रहे हैं उस कथा का उद्देश्य भाव यह है कि हमारी पृथ्वी धरती माता पे हर जीव मात्र की रोग प्रतिकारक शक्ति बढ़े, इसके लिए ये हम कथा कर रहे हैं, ये तप पारायण साधना कर रहे हैं। तो तुलसीदास जी ने उत्तरकांड में ये जो चौपाई लिखी है, आओ उनका गान करें और भगवान के चरणों में प्रार्थना करें कि कथा का पुण्य फल है उनसे जीव मात्र की रोग प्रतिकारक शक्ति बढ़े। दैहिक दैविक भौतिक तापा, Ram राज नाही काहू ही व्यापा। दैहिक दैविक भौतिक तापा, Ram राज नाही काहू ही व्यापा। आइए अब आज के दिन की कथा का प्रारंभ करते हैं। नौवें विश्राम तक हमने देखा कि परशुराम जी के आने के बाद सीता माता थोड़े डरे हुए थे और रामचंद्र जी ने सब लोगों को भयभीत देखा और सीता माता को डरे हुए देख उनके हृदय में, Ram भगवान के हृदय में ना तो हर्ष था और ना विषाद था। अब Ram भगवान परशुराम जी को कहते हैं कि हे नाथ, ये शिव जी के धनुष को तोड़ने वाला कोई होगा तो आपका दास ही। क्या आज्ञा है आपकी, वो मुझे बताइए। अब यह सुनकर परशुराम जी है वो कहते हैं कि सेवक तो उसको कहा जाता है जो सेवा का काम करे, शत्रु का काम करके तो लड़ाई ही करनी चाहिए। हे Ram, तुम सुनो, जिसने भी शिवजी का धनुष तोड़ा है वह सहस्त्र बाहु के समान मेरा शत्रु है।
और कहते हैं कि जिसने भी धनुष बाण तोड़ा है ये समाज को छोड़कर वो अलग थलग हो जाए, वरना सभी राजा मार जाए, मार दिए जाएंगे। मुनि के वचन सुनकर लक्ष्मण जी मुस्कुराते हैं और फिर परशुराम जी का अपमान करते हुए बहुत ऐसी चीज़ें बोलते हैं, बहुत ऐसी बातें बताते हैं कि जिनके कारण परशुराम जी को और क्रोध और गुस्सा आता है। लक्ष्मण जी बार बार यह कहते हैं कि ये धनुष के ऊपर आप इतना मोहित क्यों हो रहे हो, हम छोटे थे बचपन में ये धनुष तो ऐसे ही तोड़ डालते थे और आप जैसे मुनि ऐसा क्रोध करे यह अच्छा नहीं लगता। तो परशुराम जी कहते हैं कि ये छोटा सा बालक समझ के मैं तुझे छोड़ रहा हूँ और तू आ, ऐसी सयानी बातें करके मेरा अपमान कर रहा है क्या। अब लक्ष्मण जी ऐसे जब बातें करते हैं तब Ram भगवान जो है वो इशारे से लक्ष्मण जी को रोकते हैं और फिर Ram भगवान खुद परशुराम जी को शांत करने के लिए तुलसीदास जी लिखते हैं कि जल के समान वचन बोलते हैं। भगवान श्री Ram फिर से परशुराम जी को कहते हैं कि हे नाथ, आप बालक पर कृपा कीजिए, लक्ष्मण जी पर कृपा कीजिए। यह सीधा और दूध मुहा बच्चा जो है उस पर क्रोध न कीजिए। अगर ये आपका प्रभाव जानता तो क्या बेसमझ आपके बराबरी करता। लक्ष्मण जी को आपके प्रभाव के बारे में पता नहीं है। और यहाँ पे बहुत अच्छी एक बात बताते हैं कि बालक कुछ भी चपलता अगर करता है तो गुरु, माता, पिता आनंद से भर जाते हैं। अब देखो ना, छोटे छोटे बच्चे आ, खेलते हैं, कूदते हैं या खेलते कूदते कुछ ऐसी बातें कर देते हैं, तो ये बात हम आनंद में ले लेते हैं और आनंद में लेनी चाहिए, वैसा है। तो भगवान प्रार्थना करते हैं कि आप इसी तरह ये लक्ष्मण को छोटा बच्चा और सेवक जानकर कृपा कीजिए। और हे परशुराम, आप तो समदर्शी है, सुशील है, ज्ञानी है, धीर पुरुष है। अब यह सुन के परशुराम जी थोड़ा शांत होते हैं, पर लक्ष्मण जी का जो स्वभाव है वो बार बार परशुराम जी को क्रोध दिलवाते हैं। बार बार ऐसे कुछ ना कुछ चीज़ें बोल लेते हैं कि जिनके कारण परशुराम जी को और गुस्सा आ जाता है। और इन दोनों की लीला में बार बार भगवान Ram को बीच में आना पड़ता है। तो Ram भगवान दोनों हाथ जोड़ के अत्यंत विनय के साथ कोमल और शीतल वाणी से कहते हैं कि हे नाथ सुनिए, आप तो स्वभाव से ही सुजान है, आप बालक के वचन पर कान ना कीजिए, उसकी जो सारी बातें हैं उनको अनसुना कर दीजिए। भगवान Ram कहते हैं कि वैसे भी बड़े और बालक का तो एक जैसा ही स्वभाव होता है और संतजन कभी उनको दोष नहीं लगाते। और वैसे भी यह जो लक्ष्मण है छोटा, उसने आपका कोई भी काम नहीं बिगाड़ा है और हे नाथ आपका अपराधी तो मैं हूँ, ऐसे भगवान कहते हैं कि आपका अपराधी मैं हूँ, आप लक्ष्मण को छोड़ दीजिए। अब लक्ष्मण जी बार बार चिढ़ाते हैं परशुराम जी को, परशुराम जी गुस्सा करते हैं, क्रोध करते हैं। सारे राजा यह सब देख रहे हैं लीला। श्री राम भगवान कहते हैं परशुराम जी को कि हे मुनीश्वर, आप क्रोध छोड़ दीजिए। अब मैं आपको कहता हूँ कि आपके हाथ में कुठार है और मेरा यह सिर आगे है, जिस प्रकार से भी आपका क्रोध जाए हे स्वामी आप वही कीजिए और मुझे आपका अपना दास जानिए। अब यह सुन के परशुराम जी थोड़े आश्चर्यचकित होते हैं और वो कुछ बोल नहीं पाते। अब Ram भगवान और प्रार्थना कह के कहते हैं परशुराम जी को कि हे देव, हमारे पास तो एक ही गुण है धनुष्य रूपी, पर आप तो परम पवित्र हो और नौ गुणों से युक्त हो। यह नौ गुण कौन कौन से हैं परशुराम जी में? तो कि शम, दम, तप, शौच, क्षमा, सरलता, ज्ञान, विज्ञान और आस्तिकता, ये नौ गुणों के भंडार हो आप। तो सब प्रकार से हम तो आपसे हारे हुए ही है, इसलिए हम जैसे अपराधी को आप क्षमा कर दीजिए। अब रामचंद्र भगवान परशुराम जी को जब बार बार मुनि विप्रवर ऐसा कहते हैं, तब परशुराम जी हंसते हुए थोड़ा क्रोध में गुस्से में कहता है कि तू भी अपने भाई के समान थोड़ा टेढ़ा ही है। और परशुराम जी कहते हैं कि मुझे जो गुस्सा, मेरा जो क्रोध है वो इसी के लिए है कि मेरे परम आराध्य देव शिव जी का जो धनुष्य है वो तोड़ा गया है, ऐसा है।
अब भगवान रामचंद्र कहते हैं कि यह धनुष तो मैंने सिर्फ छुआ और यह टूट गया, छूते ही टूट गया, मैं इसका कुछ अभिमान नहीं कर रहा हूं। और हमारा धर्म क्षत्रिय है, तो मैं आपको यह भी कहना चाहता हूं कि क्षत्रिय धर्म के चलते हुए देवता, दैत्य, राजा या और बहुत से योद्धा भी अगर हमारे बल पे बराबर हो या अधिक बलवान हो और रण में कोई अगर हमें ललकारे तो हम उससे सुखपूर्वक लड़ेंगे, चाहे काल ही क्यों ना हो। तो यह क्षत्रिय धर्म की भगवान Ram ने बात की है, जो आजकल के कथाकार लोग नहीं कहते। धर्मो रक्षति रक्षितः, मैंने अपनी पिछली जो विश्राम की कथा है एक दो बार वहाँ पे जिक्र किया है कि धर्म का रक्षण करने के लिए भगवान अवतरित हुए थे और धर्म का रक्षण करना और करवाना, यह बातें करना आजकल के कथाकारों का कार्य है। तो मैं यहाँ से खुले मन से कह रहा हूँ, खुले मंच से और खुले मन से। और भगवान Ram आगे क्या कहते हैं देखो, भगवान राम परशुराम जी को कहते हैं कि क्षत्रिय का शरीर धरकर जो युद्ध में डर गया उस नीच ने अपने कुल पर कलंक लगा दिया। मैं स्वभाव से ही कहता हूं कि कुल की प्रशंसा करके नहीं कि रघुवंशी रण में काल से भी नहीं डरते। Ram भगवान के वंशज, कृष्ण भगवान के वंशज, हम सब भगवान के वंशज हैं, तो हम कभी भी युद्ध में नहीं डरते और नहीं डरना चाहिए, वैसा है। तो भगवान कहते हैं परशुराम जी को कि क्षत्रिय धर्म हमारा यह भी बताता है कि हम गाय माता, धर्म, ब्राह्मण और भक्तों की रक्षा करते हैं। अब Ram भगवान की ऐसी प्यारी बातें सुन के परशुराम जी उनकी परीक्षा लेने के लिए कहते हैं कि हे Ram, आप इस धनुष को हाथ में लीजिए और खींचिए, इससे मेरा संदेह मिट जाए। अब जब परशुराम जी धनुष देने लगते हैं तब वो अपने आप ही चला जाता है, वहां से गुम हो जाता है, वहां से अलोप हो जाता है, अंतर्धान हो जाता है। तब परशुराम जी के मन में बड़ा आश्चर्य होता है। तब भगवान Ram का प्रभाव वो जानते हैं और उनका शरीर पुलकित और प्रफुल्लित हो जाता है, बहुत आनंदित हो जाते हैं और हाथ जोड़कर कहते हैं कि हे रघुकुल रूपी सूर्य, राक्षस कुल रूपी जंगल को जलाने वाले अग्नि, देवता, ब्राह्मण और गौ माता, गाय माता के हित करने वाले आपकी जय हो। मद, मोह, क्रोध और भ्रम को हरने वाले भगवान आपकी जय हो। ऐसे परशुराम जी स्तुति करते हैं। फिर कहते हैं कि आप तो विनयशील कृपा गुणों के भंडार हो, आपका, आपके अंग सुंदर है, सेवकों को आप सुख देने वाले हो और शरीर में करोड़ों कामदेवों की छवि धारण करने वाले आपकी जय हो। मैं एक मुख से आपकी क्या प्रशंसा करूं? हे महादेव जी के मन रूपी मानसरोवर के हंस, आपकी जय हो। मैंने अनजाने में आपको बहुत ही अनुचित अनुचित वचन कहे। हे क्षमा के मंदिर दोनों भाई, मुझे क्षमा कर दीजिए। हे रघुकुल के पता का स्वरूप रामचंद्र जी, आपकी जय हो, जय हो, जय हो। ऐसा कहकर परशुराम जी तब के लिए वन में चले गए। परशुराम जी भगवान Ram दो, दोनों भगवान के अवतार है। देखो, भगवान का एक अवतार भगवान के दूसरे अवतार की गुणगान गा रहा है, प्रशंसा कर रहा है, स्तुति कर रहा है। ऐसी स्तुति करके परशुराम जी वन में चले गए। अब वहां पे सारे बैठे हुए दुष्ट राजा लोग यह जो लीला देख रहे थे Ram भगवान, लक्ष्मण जी के, परशुराम जी की, वो तो हतप्रभ हो गए और मनाकल्पित डर से सोचने लगे कि अरे यह परशुराम जी के जिन्होंने इतनी बार जो असुर राजा थे, ठीक है, कि जो धर्म को मानने वाले राजा थे, उन सबका नाश किया था परशुराम जी ने। तो हम जैसे अभिमानी राजा, इनके सामने हमारी कोई औकात ही नहीं है। और वो सोचते हैं कि ऐसे परशुराम भगवान Ram को इतना वंदन स्तुति करके गए हैं और हम तो इनके साथ ही युद्ध करने का मन में सोच रहे थे, तो इसलिए राजा भी वहां से आगे पीछे होके निकलने लगे, भाग गए। अब यह सब होने के बाद जनक राजा बहुत खुश हो गए। विश्वामित्र जी को प्रणाम किया और कहा कि रामचंद्र जी ने धनुष तोड़ दिया है, अब जो उचित हो वो कीजिए। तब मुनि कहते हैं कि धनुष तोड़ने से ही यह जिसको कहते हैं कि यह विवाह तो धनुष के अधीन था और ये टूटते ही मान लो कि विवाह हो गया, पर आपके कुल का जैसा व्यवहार हो वह व्यवहार करके आप आगे की जो भी सारी विधि है, जो भी आपकी रस्म है वो करिए। अब विश्वामित्र मुनि से यह आदेश मिलने के बाद जनक राजा अपने दूत को अयोध्या भेजते हैं और जनक नगरी को एकदम अच्छे से सजाया जाता है। जनक राजा जहाँ पे विवाह लग्न होने वाला था वो लग्न मंडप को अच्छी तरह से सजाते हैं। जनक राजा के दूत अयोध्या नगरी को पहुंचते हैं। भरत जी और शत्रुघ्न जी उनको देख के बहुत हर्षित आनंदित होते हैं। दशरथ राजा पहले तो खबर अंतर पूछते हैं, तब दूत है वो सारे समाचार उनको देते हैं, सारी कथा बताते हैं कि कैसे Ram भगवान ने वो धनुष तोड़ डाला, परशुराम जी आए थे, लक्ष्मण जी परशुराम जी से क्या क्या वचन कह रहे थे, परशुराम जी का क्रोध गुस्सा, Ram भगवान उसको कैसे मनाते हैं और फिर कैसे परशुराम जी उनकी स्तुति करके चले जाते हैं। यह सब सुन के दशरथ राजा जो है बहुत आनंदित हो जाते हैं।
फिर राजा दूत के पास से वो पत्रिका लेके अपने गुरु वशिष्ठ को देते हैं। अब गुरु वशिष्ठ है वो दशरथ राजा के बखान करते हैं और प्रस्थान की आज्ञा देते हैं। दशरथ राजा आनंद से भर जाते हैं। उनकी रानियां है वो भी फूली नहीं समाती। आनंद सबके साथ बांटने के लिए रानियां ब्राह्मण देवता को बुलाती है और ब्राह्मण देवता को बहुत सारा दान देती है और ऐसे ब्राह्मण लोगों से आशीर्वाद लेती है। भिक्षुक लोगों को भी बुलाकर करोड़ों प्रकार की न्योछावर उनको भेंट देती है। सब लोग चक्रवर्ती महाराज के चारे पुत्र चिरंजीवी हो ऐसा आशीर्वाद देके वो भी जाते हैं। अब पूरी अयोध्या नगरी है वो भी जनकपुरी की तरह सज गई है, क्योंकि Ram भगवान और सीता माता का विवाह होने वाला है। अब दशरथ राजा भरत जी को आदेश देते हैं कि घोड़े, हाथी और रथ सजाओ जल्दी से। भरत जी सारे सेवक गणों को बुला के यह सब कार्य करवाते हैं। सब सेवक लोग जो है वो भी अपने समूह में अपना अपना साज समाचार सा, साज और समाज बनाकर चलते हैं। अब रथ वथ सब तैयार हो गया है, सबके हृदय में अपार हर्ष है, शरीर पुलक से भरे हुए हैं। सब Ram और भगवान, Ram भगवान और लक्ष्मण दोनों भाइयों को देखना चाहते हैं, क्योंकि कितने दिन बीत गए थे कि दोनों भाई अयोध्या नगरी छोड़कर गए हुए थे और साथ में विवाह का भी प्रसंग है तो और आनंद बढ़ गया है। अब जो दो प्रमुख रथ बनाए हुए थे उसमें पहला रथ दशरथ राजा अपने गुरु को अर्पण करते हैं और उनके चरणों में सर नवाकर गुरु वशिष्ठ जी को उस रथ पर बैठने के लिए विनंती करते हैं। वशिष्ठ जी उस रथ पर चढ़ते हैं। फिर दशरथ राजा अपने रथ की सवारी करते हैं और सारी जो रथ है, बारात है, वो धीरे धीरे आगे बढ़ती है। तुलसीदास जी लिखते हैं कि हर जगह शगुन हो रहा है, सब आनंदित है और जो शगुन के जो लक्षण है तो हर जगह शुभदायक शकुन हो रहे हैं, वैसा है। बहुत सारी निशानियां बताई है तुलसीदास जी ने शकुन की, कि दाहिनी ओर से कोवा सुंदर खेत में शोभा पा रहा है, नेवले का भी दर्शन हो चुका है, सारी हवा अनुकूल दिशा में चल रही है, लोमड़ी बार बार दिखाई देती है, गाय सामने खड़ी अपने बछड़ों को दूध पिलाती है, हरनों की टोली बाई ओर से घूमकर दाहिनी ओर को आती है, मानो सभी मंगल हो रहा है वैसा है। तो ये मंगल शुभ चिन्ह है, शकुन है सारा। शकुन का भी एक बहुत बड़ा विज्ञान है। कभी समय रहा तो इसके बारे में भी आ, मैं बात करूंगा, शास्त्रों में से विथ रेफरेंस मैं सारी बातें बताऊंगा, प्रयत्न करूंगा। अब सूर्यवंश के पताका स्वरूप दशरथ जी को आते हुए जानकर जनक जी ने क्या किया कि सारे नदियां जो आती है उसके ऊपर पुल बंधवा दिए, बीच बीच में ठहरने के लिए सुंदर घर पड़ाव बनवा दिए, जिनमें देवलोक समान संपदा छाई हुई है। अब ऐसे सुंदर आयोजन किया कि बारात जहां जहां पे भी आती है तो रुकने के लिए पड़ाव बना दिए, बारात आराम से रुक सके। अब तुलसीदास जी अंतिम दोहा लिखते हैं, आवत जानी बरात बर सुनि गह गहे निशान, सज गजरथ पद चर तुरग लेन चले अगवान। ये अंतिम दोहा है आज के कथा का कि बड़े जोर से बजते हुए नगाड़ों की आवाज सुनकर श्रेष्ठ बारात को आती हुई जानकर अगवानी करने वाले, अगवानी करने का मतलब कि जनकपुरी, जनक नगरी, जनक राजा के जो सेवक है जो अगवानी करने के लिए गए हैं, वो भी हाथी, रथ, पैदल और घोड़े सजाकर बारात को लेने के लिए चले। तो बड़े जोर से, जोर शोर से बारात आती है और जोर जोर से, जोर शोर से ये जनकपुरी, जनक नगरी वाले जो प्रजा है, अगवानी करने के लिए जो आए हुए हैं आज्ञावान, वो भी उनका स्वागत करने के लिए उत्सुक है। तो वो भी अपना हाथी, रथ, पैदल और घोड़े सजाकर चले, आगे बढ़े हैं। यहाँ पे आज के दसवें दिन की कथा का दसवां विश्राम है। आइए सब साथ में मिलके भगवान श्री राम के चरणों में प्रणाम वंदन करें और भगवान से यही आशीर्वाद मांगे कि हे भगवान, आज की कथा का जो पुण्य फल उत्पन्न हुआ है, आज का जो satsang किया है, वो पुण्य फल की प्राप्ति हर जीव मात्र को हो, जीव मात्र की रोग प्रतिकारक शक्ति बढ़े, वो यह महामारी Covid Corona जो है उनके सामने जूझ सके और स्वस्थ होकर वापस आए। जिनको कभी हुआ नहीं है उनको कभी ना हो, जल्दी से हर्ड Immunity डेवलप हो जाए। अब आप सबके चरणों में फिर से प्रार्थना करूंगा कि इस कथा के आप दैनिक यजमान बनना चाहते हो तो जैसे आप लोग भेज रहे हो मुझे, ऐसे आ, कोई दक्षिणा देना चाहते हो, यजमान बनना चाहते हो, किसी का बर्थडे विश करना चाहते हो, पुण्यतिथि है किसी की, तो कुछ कुछ लोग ने मुझे पर्सनली व्हाट्सएप भेजा है तो मैंने डिटेल दी है, उसमें आप भेज सकते हो। मेरे अकाउंट डिटेल भी है।
और फिर से आपके चरणों में प्रार्थना करूंगा कि कृपा करके इस पावनी कथा गंगा है उसको बहने दीजिए और इसका एक मोड़, इस कथा गंगा का मोड़ आपके घर परिवार की तरफ भी आप लेके जाइए, ठीक है। अगर कथा रूपी माँ गंगा आपके घर की तरफ आ रही है तो हम कैसे हरिद्वार जाते हैं तो सबके लिए गंगा जल लेके आते हैं। तो यह एक बहुत परम पवित्र पावनी कथा गंगा है। तो इसका थोड़ा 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 जो जल है, ठीक है, ये आ, पोस्ट है वो एक जल है, यूट्यूब पोस्ट। तो जैसे गंगा जल हम सबको बांटते हैं तो ऐसे आप कृपा करके यह कीजिए कि इस पोस्ट को आप बांटिए, हर जगह शेयर कीजिए, फेसबुक पर, लिंक्डइन पर, ट्विटर पर, आपके सारे ग्रुप है वहाँ पे बार बार आप ये शेयर कीजिए। जिसको शेयर करें उसको बताइए और लोगों को शेयर करें, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट डालिए, ठीक है। बड़े पैमाने पर यह कथा सब लोग सुने, सब लोग साथ में मिलके प्रार्थना करें, साथ में मिलके हम चौपाई गाएं, साथ में मिलके पुण्य फल उत्पन्न हो रहा है सब जीव को अर्पण करें। आज की कथा को अब हम विश्राम देंगे। तो सांस भर लीजिए एकदम मस्त और जोर शोर से शंकर भगवान महादेव का जय जयकारा लगा के कथा को विश्राम देंगे। आइए मेरे साथ एक बार शंकर भगवान महादेव का जय जयकारा लगाते हैं। नमः पार्वती पतये हर हर महादेव। ओम शांति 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 सुशांतिर्भवतु।